एक टॉपिक जो है मैंने कभी नहीं पढ़ा वो है आपका करनाटिक वॉर लेकिन अभी देखा कि यूपी के कोश्चिन में जो है ट्रिट्री आप एक्सला चपला से कोश्चिन पूछा गया तब सोचा कि भाई अब रिस्क लेना सही नहीं रहेगा और जो जो टॉपिक ठीक स नहीं पढ़ा हूँ अभी तक उसमें मतलब माराथा यूद भी है मैसूर यूद भी है और आपका करनाटिक यूद भी है वो भी अच्छे से देखना होगा क्योंकि हर एक कोश्चिन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है तो दोस्तों आज हम आपको समझाएंगे करनाटिक व हो गया क्योंकि जो भी उत्राधिकारी हैं जो भी सक्सेसर्स और जिब के वो इतने स्ट्रॉंग नहीं थे और उसके बाद एड़ सेम टाइम जो इंडिया में थी वो स्ट्रॉंग हो रही थे खासकर आपकर जो अंग्रेज हैं और जो फ्रेंच हैं यह लोग पर इन दोनों क में खासकर हैदराबाद और करनाटक जिसको बोलते हैं वहां पर जो है मतलब पॉल्टिक्स जो था ना बहुत गरम था और वहां पर अधिकारी के लिए काफी फाइट हो रहा था तो वहां भी जो है अंग्रेजों का और जो फ्रेंच का हस्त छेप हो रहा था तो इन सब और इसको बढ़िया से समझते हैं तो चली दोस्तों हम समझते हैं मैप के थूँ आप पहले ये जान लीजिए कि जो भारत 18 सेंचुरी में था वो आज के जैसा बिलकुल भी नहीं था मैक्सिमम एरिया जो था पहले मुगल्स के कंट्रोल में था और और औरंग जेब के दर् लेकते हैं वैसे ही जो हैदरबाद के निजाम है आसब जहां वो खुद को अटोनोमस डिकलेर करते हैं करनाटिक में भी कुछ वैसा ही होता है और मुगल जैसे से डिकलाइन करता है माराथा काफी स्ट्रॉंग होते हैं उसकी बात क्या होता है कि अलग-अलग इरूपियन प पॉर जो है वह बहुत जादा एहम रहती है आपका ब्लिटिस जो और फ्रेंचच और चूक की मुगन्यटर पावर कंत्रोल मुगल कर टॉन दो कूछ कoma ही वह करता है और फिर नीसा के हमला के बाद अर भी उस कशितिका खराब हो जाता है तो यहां पे बिटिस जो और फ्रे रवंकर हो गया और जो करनाटिक वार है वो मैक्सिमम जो है इस एरिया में फाइट किया गया था इसके लिए करनाटिक वार नाम देते हैं पर उसमें इन्वार्मेंट किसका किसका हता है करनाटिक के नवाब का हैदराबाद की निजाम का और बिटिस और फ्रेंच का तो प्रमुकारनाता की 1740 में 1740 में जो है यूरोप में ऑस्ट्रिया के सक्सेशन के लिए ब्रिटिस और फ्रेंच में जो है यूद होता है और उसके साथ ही साथ अमेरिका जो उस समय जो है तो यहां उनके कुस्मो कस चलती है तो यह तीन कारण रहते हैं और सबसे लेकिन फिर कार जो रहता है वह है जो आग लगा देते हैं उस समय जो है यहाँ पर governor general रहता है फ्रांस का कौन duplex, duplex गुसा जाता है और वो morces के governor को बुला लेता है law burden के और दोनों मिल के जो है फिर मदरास पर कबजा कर लेते हैं उसके बाद दोनों में कुछ मतलब मदभेत रहता है अबरास के कबजा को लेकर फिर law burden जो है वापस कुछ पैसे लेकर वापस चला आता है और duplex जो है फिर control कर लेते मदरास पर मदरास उससे में किसके control में था बिटरसल्स के कंट्रोल में था, बिटरसल्स अमें करनाटेक के जो नवाब रहते हैं, अनुवर उधूदीन खान उससे help मांगते हैं, लेकिन पहले अनुवर उधूदीन जो है, वो मना कर देते हैं, लेकिन बाद मीं को लगता है कि ये डुप्लेक्स जो है वो मेरे लिए भी खत्रा बन सकता है तो अनवर उद्दीन जो है अपने 10,000 सिपाहियों को डुप्लेक्स लगने के लिए भेज देते हैं लेकिन डुप्लेक्स अपने मात्र 1,000 सिपाहियों के साथ ही अनवर उद्दीन के 10,000 सिपाहियों को जो है अ यह पहली बार होता है कि इतने बरे पयमाने पर जो Eropan हतियार है उसका इस्तमाल जो है इंडिया में होता है और यही रिजन रहता है कि जो डूपलेक्स है वो मात्र अपने 1.000 सिपाइयों के साथ अनवार उद्दीन के 10.000 सिपायों को हरा देते हैं साथी साथ यह यहां के भारतिये नवाब की weakness को भी दिखाता है, दरसाता है, और डुपलेक्स जो है आगे मतलब और बढ़ते ही लेकिन उसके पहले जो है treaty of extra chapel हो जाता है, जो कि जर्मनी में है और इस तरह से जो ब्रिटिस और फ्रेंच के बीच में जो वार है वो खतम हो जा रिया था वो अंग्रेजियों को वापस दे दिया आता है और इसके बदले इसके बदले जो है केनेडा में कुछ area नोवास कोट रहा पाकर यज इस बगर जो है यह सब अर्ज de झो है फ्रान्स को दिया जाता है और इस तरह से जो है खतम हो गया और British और French के बीच में समझोता हो गया लेकिन क्या होता कि 1748 में जो हैदरबाद के निजाम होते हैं आसब जा उनकी मित्ति हो जाती है और फिर हैदरबाद के निजाम की गद्धी के लिए मुझपर जंग मतलब जो आसब जा के बेटी के बेटे रहते हैं मतलब जो आसब जा होते हैं वो मुझपर जंग के नाना रहते हैं और आसब जा के बेटे नासिर जंग के बीच में जो है मतलब फिर लराई चालू हो जाती है मुझपर जंग को सपोर्ट मिलता है फ्रेंच का और नासिर जंग को सपोर्ट मिलता है बिटिसर्स का साथी साथ जो करनाटक के नवाब रहते हैं अनवर उद्दीन वो भी सपोर्ट करते हैं नासिर जंग को और फिर वेलोर्क से कुछी दूर अंबर में बैटल ऑफ अंबर होता है 1749 में जिसमें अनवर उद्दीन की हत्या हो जाती है और फ्रेंच जो है डुपलिक्स जीत जाते हैं और के लिए भी दावेदारी बच जाती है वहाँ पे जो है चंदा साहे और मुहम्माद ली तो मुहम्माद ली जो है उनको बिटर सर्फ सपोर्ट रहता है यह अनवर उद्दीन के बेटे रहते हैं और जो चंदा साहब रहते हैं चंदा साहब जो रहते हैं वो उनके मतलब जी इसमें Victoria साबित होते हैं और French हार जाते हैं और मुहम्मद अली जो है फिर करनाटक के नवाब बन जाते हैं फाइनली जो है आपका Treaty of Pondicherry होता है और फिर 2nd करनाटिक वार खतम हो जाता है तो चलिए इसको समझते हैं दोस्तों जो आपका करनेटिक वार है यह 1746-1963 तक रहा जो पहला करनेटिक वार रहा यह 1746-1948 तक चला इसमें जैसे क्या कारण रहा है फर्स्त करनेटिक वार के दोरान ही बैटल आफ अडियार होता है जिसको बैटल आफ सेंट तॉमस के नाम से भी जानते हैं जिसमें फ्रेंच गवर्ण जनल डूपलेक्स के लीडर्सिप में जो अनरुदीन के 10,000 सिपायों को हरा देती है और साथ ही साथ जो है आपका 1746 में फ्रेंच ने मदरास पर कबजा भी कर लिया फाइनली जो है ट्रिट्र अप एक्सला चपल होता है और दोनों के बीच में समझाता होता है मदरास को फिर बिटिसर्स को वापस दे दिया आता है फिर आपका जो है सेकंड कारेटिक वार अब यहां पर तो समझाता हो गया लेक रहता है किसके किसके बीच में मुझपर जंग जो उनके बेटी के बेटे रहते हैं मतलब आसरफ जा जो है मुझपर जंग के नाना रहते है और आसरफ जा के बेटे नासरी जंग के बीच में फिर जो मुझपर जंग है उनको सपोर्ट प्रवाइड रहता है किसका फ्रेंच जो है उसको हरा देते हैं और हैदरबाद के निजाम कौन बन जाते हैं मुझब्पर जंग बन जाते हैं लेकिन अब क्या होता है कि अब क्यूंकि अनवरुद्दीन जो कि करनाटक के नवाब थे उनकी हत्या होगे तो वहाँ भी लड़ाई होने लगता है चंदा साहिब जो कि जो Robert Clive है, वो फ्रेंच को हरा देते हैं, और फिर आपका जो करनाटक है, उसके नवाब कौन बन जाते हैं, मुहम्मद अली, यानि कि हैगराबाद में कंट्रोल रहता है, फ्रेंच लोगों का, और आपका जो करनाटक है, वहाँ पे कंट्रोल हो जाता है, बिर्टिस का, और फ इसके वज़ाए से, इंडिया में भी फिर थर्ड कानेटिक वार होता है, 1756 से 1763 के बीच में, जिसमें सबसे इंपोर्टेंट रहता है आपका बैटल आफ वांडिवास, जिसमें की जो आयर कूट रहते हैं, वो काउंट डे लाली को हरा देते, डिफीट करते हैं, और इसी खतम किस से होता है, ट्रिटी आप पैरिस से, मतलब जो थर्ड कानेटिक वार है, ये किस से खतम होता है, ट्रिटी आप पैरिस से, मतलब पैरिस की संदी से जो है, थर्ड कानेटिक वार खतम होता है, और इसमें एक चीज और पताना चाहेंगे कि, इसी दौरान जो है, बेट treaty पहला काहरे खतम हुआ, ट्रीटी और अक्सला चैपल से दूसरा काहरे खतम हुआ, ट्रीटी अपड़ी चैरी से और तिसरा काहरे खतम हुआ, ट्रीटी ब परीश से Battle देख लिजे, पहला काहरे खतम के दौरान 1746 में ग्रff, जिसमें duplicate sникиelli सर्थ Nobel कि अपना सेकंड करनाटिक वार के दौरान बैटल ओफ अंबर में क्या हो गया डुपलिक्स ने अनवरुदिन को हरा भी दिया अनवरुदिन की हत्या भी कर दी उसके बाद बैटल ओफ आरकोट हुआ जिसमें रॉबर्ट क्लाइप फुल फॉर्म में आ गए और बिटिसर्स ने करनाटिक वार का कि आपका जो हीदराबाद के निजाह टोल रहा लेकिन जो आपका करनाटिक है करनाटिक के जो नौब है वहतird कर्फार्ट हो रहा हो घर्टेश को चैलेन्ज में थी इंडिया में उसका दबदबा पूरी तरह से खतम हो गया हाला कि क्रिटिवाप तरिस के बाद जो है पॉंडी चेरी को फ्रेंच को वापस कर दिया गया तो यह काफी important है तो दोस्तों उमीद है आपको यह topic समझ में आया होगा हम आगे भी आपको जो important topics उसको आपको simple words में जो है आपको समझाएंगे